हेलो स्टूडेंट्स, आपका अपने tutor talk चैनल में स्वागत है। आज हम करेंगे equation of motion से रिलेटेड जो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम आती है उसको कैसे सोल्व करना है, कौन सा सही वे है उसे सोल्व करने का, ताकि विदाउट कंफ्यूजन आप उन प्रॉब्लम को सोल्व कर पाएँ। Equation of motion की थ्री इक्वेशंस हैं। फर्स्ट है v equal u plus a t, second s equal u t plus half a t square और third v square minus u square equal to a a s. इसके लिए आपको सब का मीनिंग क्लियर होना चाहिए। V का मतलब क्या है, u का क्या मतलब है। तो यहाँ पर आप याद रखेंगे कि इनिशियल वेलोसिटी को u से डिनोट किया जाता है, फाइनल वेलोसिटी को v से, टाइम को t से, एक्सेलरेशन को a से, डिस्टेंस या फिर डिस्प्लेसमेंट को s से डिनोट हम करते हैं। और सम को सोल्व करने के लिए हमें जो उसकी वैल्यू होती है उसे एसआई यूनिट में लिखना होता है। जो वेलोसिटी है उसका एसआई यूनिट है मीटर पर सेकंड, टाइम का सेकंड है, एक्सेलरेशन का मीटर पर सेकंड स्क्वायर और डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट का जो एसआई यूनिट है मीटर, यानी कि उसे मीटर में मेजर करते हैं। तो कई बार हमें यूनिट को कन्वर्ट भी करना पड़ता है, क्योंकि कई बार टाइम या फिर वेलोसिटी हमें किलोमीटर पर आवर या फिर टाइम मिनट या आवर में दिया होता है, उन्हें हमें एसआई यूनिट में पहले चेंज करना है। और नेक्स्ट आपने ये भी याद रखना है कि a body start from rest, यानी कि कोई बॉडी जस्ट स्टार्ट हुई है फ्रॉम रेस्ट या स्टेशनरी पोजीशन से, तो यू उस समय जीरो मानना है। अगर कोई बॉडी स्टार्ट है हुई है तो अगर आपको वैल्यू नहीं भी दी तो आपने यू को जीरो मानना है, यू की वैल्यू जीरो लिखेंगे। और if body come to rest, अगर बॉडी रुकी है और brake are applied to stop, या फिर ब्रेक लगाई है स्टॉप रोकने के लिए, तो वहाँ पर फाइनल वेलोसिटी को जीरो मानते हैं। जैसे हमारे पास स्टेटमेंट है, a bus start from rest, यहाँ से बस स्टार्ट हुई फ्रॉम रेस्ट, तो यहाँ पर यू क्या मानेंगे, zero. Moves with uniform acceleration a, a दिया हुआ है टू मीटर पर सेकंड स्क्वायर और टाइम हमारे पास है टू मिनट। तो सम में कौन सी इक्वेशन अप्लाई होगी उससे को देखने से पहले आपको जो जो वैल्यू गिवन है वो सभी हम यहाँ पे लिख लेंगे। इनिशियल वेलोसिटी जीरो, एक्सेलरेशन टू यहाँ पे दिया हुआ है हमें, और बॉडी स्टार्ट फ्रॉम रेस्ट थी तो यू हमने जीरो मानना था, एक्सेलरेशन टू और टाइम टू मिनट। तो टाइम का मैंने बताया था कि हमने एसआई यूनिट जो होता है वो सेकंड, तो इसको सेकंड में टू मिनट को सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो क्या करेंगे, एक मिनट में सिक्सटी सेकंड होते हैं, तो two multiply sixty equal one twenty second आ गया हमारा ये वन ट्वेंटी सेकेंड। और पूछा क्या गया, फाइंड द स्पीड एक्वायर्ड, मतलब वी पूछा गया हमारे से।
V हमने इसमें निकालना है। तो हम कैसे पता चलेगा कौन सी इक्वेशन यूज़ करनी है? तो यहाँ पर जो हमारे पास वैल्यू है वो है U A T V, U A T V, यानी कि फर्स्ट से ये हो जाएगा सोल्ड। अगर हम इसको इससे सोल्ड करना चाहें तो नहीं हो पाएगा, क्योंकि हमारे पास जो वैल्यू है वो है यू ए टी, यहाँ पे यू ए टी तो फिल कर लेंगे लेकिन वी हमारा नहीं सोल्ड हो पाएगा। इसी तरह से इसमें हमारे पास टी वैल्यू है, टी वैल्यू कहीं भी नहीं फिल हो सकती और एस वी हमारे पास नहीं है। तो इस तरह से फर्स्ट इक्वेशन हम यूज़ करेंगे जो कि है v equal U plus A T. U की वैल्यू है जीरो और ए जो है वो हमारे पास है वैल्यू टू, ए टू है और टी वन ट्वेंटी, और इस तरह से सोल्ड कर कर आ जाएगा दो सौ चालीस, यानी कि v equal टू फोर्टी। तो यहाँ पे ऐसे यूनिट डाल, डाल देंगे वेलोसिटी का जो होता है मीटर पर सेकंड। तो इस तरह से फाइनल वेलोसिटी आ गई हमारे बस की, ये बस की फाइनल वेलोसिटी आ गई। तो सेकंड सम की स्टेटमेंट है, a train is travelling at a speed of 72 kilometre per hour, brakes are applied, acceleration minus two metre per second square, how far the train will go before rest. कहने का मतलब ब्रेक अप्लाई की गई है यहाँ पर, और जब ब्रेक अप्लाई वाला सम हो स्टॉप वाला, तो वहाँ पर हमने जो फाइनल वेलोसिटी है उसको क्या मानना है, zero. If a body come to rest brake are applied, तो v यहाँ पर हमारा होगा जीरो और u है 72 किलोमीटर पर आवर। तो यहाँ पर लिख लेंगे हम। तो यहाँ पर u जो है इनिशियल वेलोसिटी जो हमारी है ट्रेन की 72 किलोमीटर पर आवर है, और हमने ऐसे यूनिट का क्या मीटर पर सेकंड, तो किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में जब कन्वर्ट करते हैं तो मल्टीप्लाई हम करेंगे फाइव डिवाइड एटीन से, एटीन फोर का सेवेंटी टू और फोर फाइव का हमारे पास आ गया ट्वेंटी मीटर पर सेकंड। तो ये आ गई हमारी इनिशियल वेलोसिटी। तो क्वेश्चन में क्या बताना है, train travelling at a speed इतनी, brake are applied minus two metre per second square, how far the train will go. कहने का मतलब ब्रेक अप्लाई करने के बाद जब गाड़ी रुकी तो कितना डिस्टेंस उसने कवर किया, क्योंकि जब ट्रेन चल रही थी तो उसकी स्पीड थी ट्वेंटी मीटर पर सेकंड, और जब ब्रेक अप्लाई की तो कुछ टाइम के बाद वो रुकी होगी और उस टाइम में उसने कितना डिस्टेंस कवर किया। तो ब्रेक वाले सम में फाइनल वेलोसिटी हम मानते हैं v इक्वल जीरो और एक्सेलरेशन हमें गिवन है minus two metre per second square.
How far the train will go before, distance निकालना है। तो डिस्टेंस के दो फार्मूले हैं हमारे पास, S equal U T plus half A T square और V minus U square equal to A S. तो दोनों में से कौन सा फार्मूला अप्लाई होगा? हमारे पास इंफॉर्मेशन है यू, वी और ए। यू यहाँ पर वी नहीं फिल कर सकते, यहाँ पर ये वाला फार्मूला अप्लाई होगा क्योंकि इसमें यू, वी और ए, यू, वी और ए फिल कर सकते हैं। यहाँ पर फार्मूला लिखेंगे और वी की वैल्यू फिल कर देंगे जीरो और यू की ट्वेंटी और टू के साथ ए, ए की वैल्यू कितनी है माइनस टू, तो ये टू, ये ए और साथ में यहाँ पर ऐसे उतारेंगे। तो जीरो का स्क्वायर करेंगे तो जीरो ही आएगा, ट्वेंटी का करेंगे तो फोर हंड्रेड और टू को टू से मल्टीप्लाई करके माइनस फोर एस, तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस फोर एस और ये माइनस का साइन पहले से ही था। अब ये माइनस फोर इधर डिवाइड होगा तो नेगेटिव से नेगेटिव साइन कैंसिल और फोर हंड्रेड का फोर हंड्रेड होता है, तो यहाँ पर कटिंग करने के बाद आ जाएगा जो डिस्टेंस, कटिंग करने का हंड्रेड आया, तो ये हमारा डिस्टेंस आ गया हंड्रेड मीटर, यानी कि जो how far train will go before rest, तो उसका आंसर है हंड्रेड मीटर। थर्ड क्वेश्चन हमारे पास है, car has uniform acceleration five metre per second square. एक हमारे पास ए गिवन है five metre per second square, what distance will it cover in ten second. Time भी गिवन है यानी कि टी जो कि है टेन सेकेंड। आफ्टर स्टार्ट, तो ये भी स्टार्ट वाला सम आ गया, यानी कि अभी गाड़ी स्टार्ट हुई है। क्वेश्चन का क्या मीनिंग है, एक कार है यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन उसकी इतनी है, what distance will it cover, यानी कि जब कार स्टार्ट होती है तो दस सेकंड बाद इस यूनिफॉर्म के साथ वो कितना डिस्टेंस कवर करेगी। तो स्टार्ट में वाले में हमने क्या मानना होता है, initial velocity u equal zero, और हमने निकालना क्या है डिस्टेंस, यानी कि एस हमने निकालना। तो हमारे पास क्या क्या इन्फॉर्मेशन है, ए टी यू और एस। तो देखते हैं कौन सा इक्वेशन यहाँ पे यूज़ होगी। ए टी यू हमारे पास है, ए टी यू, और निकालना हमने एस है, लेकिन यहाँ पर वी निकलेगा हमारा। आगे ए टी यू, तो ये वाली इक्वेशन परफेक्ट है। अगर हम यहाँ पे ए टी यू सभी वैल्यू फिल हो जाएंगे और हमारा एस आ जाएगा। और यहाँ पर अगर ये यूज़ करें तो ए टी है नहीं इसमें, तो इसलिए हम सेकंड इक्वेशन हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर स्टेटमेंट हमने लिख ली। अब यहाँ पर यू जीरो फिल करेंगे और टी कितना है टेन, जीरो और टेन, और प्लस डालकर हाफ ए हमारा इसमें है फाइव है, तो ए की जगह पे यहाँ फाइव लिखेंगे और टी का हमने करना है स्क्वायर, और यहाँ पर एस। तो कैलकुलेशन करने के बाद हमारे पास जीरो को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे जीरो, यहाँ पर प्लस हाफ यानी कि one by two, five hundred का स्क्वायर करेंगे तो हमारे पास टेन का, सॉरी टेन का स्क्वायर करेंगे तो हमारे पास हंड्रेड आएगा, और इसको कटिंग करेंगे तो फिफ्टी, फिफ्टी और फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे तो टू फिफ्टी, तो टू फिफ्टी मीटर हमारा आंसर आ गया डिस्टेंस। नेक्स्ट स्टेटमेंट है the brakes applied to a car. हमने ब्रेक अप्लाई किया कार के लिए, produce an acceleration five metre per second square if the car two second to stop, यानी कार बाद में रुक गई, तो यहाँ पर v हम क्या मानेंगे जीरो, क्योंकि ब्रेक अप्लाइड वाला है और कार स्टॉप हो गई है तो v जीरो। और एक्सेलरेशन हमें बताई है इन्होंने फाइव मीटर पर सेकंड स्क्वायर और टाइम बताया है टू सेकंड, टू सेकंड। तो दोबारा स्टेटमेंट को समझते हैं। Brake apply to a car, car की ब्रेक जब ब्रेक अप्लाई की तो फाइव मीटर पर सेकंड यानी कि उतनी स्पीड से वह कम होने लगी स्पीड उसकी। एक्सेलरेशन यहाँ पर नेगेटिव है, नेगेटिव लिख कर आएगा। The car applied a brake produce acceleration minus five metre per second square if the car take two second, तो दो सेकंड बाद क्या वो कार रुक गई। तो ये बताना कि ब्रेक अप्लाई करने से कार के रुकने तक उसने कितना डिस्टेंस कवर किया। तो डिस्टेंस का फार्मूले दो हैं हमारे पास। पहला है हमारे पास इंफॉर्मेशन है वी ए टी। अगर हमें डिस्टेंस निकालना है तो दोनों डिस्टेंस के फार्मूले यू है, जो कि यू हमारे पास यहाँ पर नहीं है। अगर हम डिस्टेंस निकालना चाहते हैं तो ये दो फार्मूले लगेंगे, उसके लिए हमें यू चाहिए। तो यू कहाँ से निकलेगा, पहले से। तो कहने का मतलब डिस्टेंस निकालने के लिए फर्स्ट हमें ये वाला फार्मूला लगाएंगे और हम यू की वैल्यू निकालेंगे। तो v equal u plus a t. Brake वाले समय फाइनल वेलोसिटी जीरो फिल करते हैं और u हमने निकालना, u हमारा गिवन नहीं है। एक्सेलरेशन नेगेटिव, यहाँ पर माइनस डाल दिया क्योंकि जो ब्रेक वाला सम होता है उसमें एक्सेलरेशन यानी कि जो चेंज इन स्पीड होती है वो कम होती है, स्पीड कम होना शुरू हो जाती है, तो इसलिए एक्सेलरेशन जो होगा नेगेटिव होगा। अब फाइव टू का हमारे पास आएगा टेन माइनस टेन, यहाँ पर हम माइनस का साइन डालेंगे और उधर जाकर प्लस का टेन हो जाएगा यू। तो कहने का मतलब जो, जो यू की वैल्यू है वो हमारे पास आ गई टेन मीटर पर सेकेंड। तो यहाँ पर हम इसकी वैल्यू पुट कर देंगे और वैल्यू फिल करने के बाद टेन इंटू टू ट्वेंटी, क्योंकि यू हमने टेन निकाला था, यू टेन पुट कर दिया। टाइम हमारे पास टू सेकेंड है, टू फिल कर दिया। हाफ ए की वैल्यू कितनी है, माइनस फाइव, और टाइम टू, टू का स्क्वायर फोर हो गया, यहाँ पे कटिंग करके टू आ गया, और फाइव और टू टेन हो गया, ट्वेंटी, क्योंकि माइनस फाइव है माइनस टेन आएगा। और लेस करने के बाद ट्वेंटी में से जब हम टेन लेस करेंगे तो आ जाएगा टेन। कहने का मतलब जो डिस्टेंस है हमारे पास टेन मीटर आ गया सोल्व करके। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.